हेलो दोस्तों, आपको स्वागत करता हूं Taranga Electronic चैनल में। तो दोस्तों आज इस वीडियो में आपको जो दिखाऊंगा ये Videocon कंपनी का एक चेसिस है और ये चेसिस का एक फॉल्ट का ऊपर मैं वीडियो बना कर दिखाया कि इसका EHT supply थोड़ा सा लो था और वो मैं एडजस्ट करके ये पीसीबी रेडी करके रखा है। और आपको बात है कि नेक्स्ट वीडियो में आपको ये भी ये चेसिस का जो और एक फॉल्ट था तो मैं वो रिपेयर करके एक वीडियो बना देगा। तो दोस्तों ये पीसीबी का जो मेन प्रोसेसर आईसी ये आप एक बार देख सकते हो, ठीक है। ये मेन प्रोसेसर आईसी है और ये जो पैनल देखिए ये अलग सा पीसीबी है और ये जो पीसीबी अलग ट्यूब पर लगता है, कुछ भी एक टेक्नीशियन ये लगाया। और दोस्तों ये एक और एक टेक्नीशियन मेरा एक दोस्त ये रिपेयर करने के लिए मेरा पास भेजा है और आज जो रिपेयर करके देखूँगा वही ये पीसीबी का मेन फॉल्ट है, ठीक है। तो ये जो सेंसर और ये जो इंडिकेटर ये वायर का थ्रू आप देख सकते हैं जो कनेक्शन, ये मेन पीसीबी के साथ कनेक्शन है। ये तीनों वायर ये सेंसर का और ये दो वायर एलईडी का, ठीक है। ये एक एलईडी है और ये जो पैनल का कुछ भी कनेक्शन नहीं है, ठीक है। तो चलिए ये पीसीबी का जो प्रॉब्लम आपको रिपेयर करके दिखाऊंगा। ये पीसीबी को ऊपर से एक बार दिखा देता हूँ कि देखिए ये ड्राइवर कॉयल है, ठीक है। ये ड्राइवर कॉयल और ये ड्राइवर ट्रांजिस्टर, ठीक है। और ये जो रेजिस्टेंस ये Driver supply का रेजिस्टेंस है, ठीक है। ड्राइवर ये Driver supply का रेजिस्टेंस ये है, ठीक है। ये जो रेजिस्टेंस स्टैंड बाई ऑन होने के बाद ये ओवर हीट हो रहा है तुरंत, और साथ साथ ओवर हीट हो जाता है और ड्राइवर पिन पर जो सप्लाई आता है वो गायब हो जाता है। तो दोस्तों चलिए मैं पीसीबी को उल्टा करके और आपको वोल्टेज चेक करके दिखाऊंगा और ये प्रॉब्लम कैसे रिपेयर किया जाता है ये भी आपको दिखाऊंगा, ठीक है। तो चलिए मैं पीसीबी को सेट कर लेता हूँ। तो दोस्तों चलिए मैं पीसीबी को सप्लाई दे देता हूँ और ये जो पावर इंडिकेटर यहाँ पर आप फॉलो कीजिए। अब देखिए मैं सप्लाई दे दिया और इसका पावर इंडिकेटर अभी ऑन हो गया है। तो चलिए इसी टाइम आपको थोड़ा सा वोल्टेज चेक करके दिखाऊंगा। और आप देख सकते हैं मीटर का नेगेटिव कॉर्ड ये नेगेटिव के साथ कनेक्शन करके रखा है और ये मीटर को मैं 200 डीसी रेंज पर सिलेक्ट करके रखा है, ठीक है। तो चलिए इसी टाइम आपको फास्ट जो दिखाऊंगा EHT supply, ठीक है। ये देखिए इसका EHT supply अभी देखिए 40 वोल्ट है, ठीक है। तो चलिए ये जो आउटपुट जो 180 वोल्ट लाइन का वोल्टेज आप देख सकते हो यहाँ पर, ये सेम वोल्ट 39 40 वोल्ट का आसपास ही है, ठीक है। चलिए ये जो E S T one ten volt line का डायोड, ये पॉजिटिव पिन पर सप्लाई वोल्ट, ये देखिए फोर्टी वोल्ट है, ठीक है। तो चलिए ये स्टैंड बाई मोड पर अभी है। और देखिए ये जो सप्लाई जो जाता है, देखिए ड्राइवर सप्लाई, ठीक है, ये डायोड पर देखिए सिक्स पॉइंट फाइव वोल्ट, ठीक है। और ये जो लाइन जाता है देखिए यहाँ पर एक रेजिस्टेंस है जो मैं फर्स्ट आपको दिखाया, ये रेजिस्पॉन्स रेजिस्टेंस पर वोल्टेज देखिए इनपुट पर सिक्स पॉइंट फाइव वोल्ट, ठीक है, आप ध्यान से देखिए। और ये रेजिस्टेंस का बाद ये जो पॉइंट और ये ड्राइवर का एक पिन है, ये एक दो, ये ड्राइवर का इनपुट सप्लाई जो प्राइमरी है और ये सेकेंडरी, ठीक है। तो ड्राइवर का इनपुट से जो वोल्टेज आउटपुट पर जाता है, ये पिन पर वोल्टेज देखिए सिक्स पॉइंट टू थ्री वोल्ट का आसपास, ठीक है। और ये जो इनपुट पॉइंट पर वोल्टेज ये देखिए six point two three volt का आसपास, ठीक है। तो ये सप्लाई वोल्ट, और ये जो सप्लाई जाता है देखिए ये ड्राइवर ट्रांजिस्टर का मिडिल पिन पर, ठीक है, ये जो मिडिल पिन है यहाँ पर, तो यहाँ पर भी वोल्टेज ओके है, देखिए सिक्स पॉइंट टू वोल्ट, ठीक है। और ये नेगेटिव पिन और ये ट्रांजिस्टर का बेस पिन, ये बेस पिन पर ये लाइन से सिग्नल आता है। और ये जो लाइन जाता है बीच में, ये पॉइंट पर आर एक रेजिस्टेंस है और ये रेजिस्टेंस के बाद इधर एक जंपर है और जंपर के बाद ये आईसी से एच आउट सिग्नल आउटपुट होता है, ठीक है, स्टैंड बाई ऑन होने के बाद। तो चलिए मैं स्टैंड बाई ऑन करके दिखाऊंगा, ठीक है। अभी देखिए ये पिन पर रेजिस्टेंस का पहले ये देखिए सिक्स पॉइंट फाइव वोल्ट। तो चलिए मैं रिमोट से स्टैंड बाई में ऑन कर देता हूँ। देखिए आप इंडिकेटर पर फॉलो कीजिए, देखिए मैं स्टैंड बाई से ऑन किया, इसका इंडिकेटर ऑफ हो गया है। और देखिए इसी टाइम ई एस टी सप्लाई एक बार देख लीजिए, ये जो ई एस टी पिन पर सप्लाई वन हंड्रेड फिफ्टीन वोल्ट है, ठीक है। और देखिए अभी ई एस टी ऑन नहीं है, ये वन एट्टी वोल्ट लाइन का वोल्टेज ये देखिए सेम वोल्ट है, ठीक है। तो चलिए ये जो ड्राइवर सप्लाई वोल्ट आप देखिए, ये जो ड्राइवर सप्लाई वोल्ट अभी देखिए ट्वेंटी वन वोल्ट है, ये ड्राइवर सप्लाई वोल्ट। और ये रेजिस्टेंस पिन पर जाता है, ड्राइवर सप्लाई वोल्ट ये रेजिस्टेंस पिन पर जाता है, देखिए ट्वेंटी वन वोल्ट। और ये रेजिस्टेंस का आउटपुट पिन पर कुछ भी वोल्टेज नहीं है, आप देख सकते हो पॉइंट सिक्स वोल्ट, पॉइंट सिक्स, ठीक है। और ये जो चॉपर देखिए ड्राइवर, सॉरी ये जो ड्राइवर ट्रांसफार्मर, यहाँ पर वोल्टेज देखिए पॉइंट सेवन वोल्ट, वोल्टेज गायब हो गया। और इसका आउटपुट पिन पर वोल्टेज देखिए पूरा ही वोल्टेज गायब हो गया। तो ये जो वोल्टेज इनपुट पॉइंट पर वोल्टेज है और आउटपुट पर ये जो वोल्टेज ये डाउन हो जाता है, लगता है कि ये शॉर्ट हो जाता है, इसीलिए रेजिस्टेंस ओवर हीट हो जाता है। तो चलिए यह ट्रांजिस्टर का बेस पिन पर जो वोल्टेज आना चाहिए पॉइंट फोर वोल्ट के आसपास, देखिए ये पॉइंट सेवन वोल्ट है जो बेस सिग्नल, तो क्या फॉल्ट है। तो चलिए मैं सेट को ऑफ कर देता हूँ।
क्योंकि मैं जब सेट ऑफ नहीं करूँगा तो ये रेजिस्टेंस बहुत ही ओवर हीट होगा और ओवर हीट होने के बाद ये रेजिस्टेंस काट जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो ये जो रेजिस्टेंस है ये क्यों ओवर हीट हो रहा है और ये वोल्टेज कैसे ही ड्रॉप हो जाता है, ये जो फॉल्ट है, चलिए ये फॉल्ट रिपेयर करने के लिए क्या करना पड़ेगा। और दोस्तों एक बार ध्यान दीजिए, ये जो फॉल्ट, ये जो पीसीबी मेरा पास भेजा है मेरा दोस्त टेक्नीशियन, तो वो ये ड्राइवर ट्रांजिस्टर को चेंज किया है, ठीक है। और मैं भी दो ट्रांजिस्टर ये देखिए चेंज करके देखा है। ये जो ट्रांजिस्टर का नंबर अब आपको मैं बता देता हूँ, टू थ्री थ्री वन का ये ट्रांजिस्टर है, आप देख सकते हो, ठीक है। ये कैमरा पर मैं आपको दिखाने के लिए कोशिश करता हूँ, देखिए ये देखिए टू थ्री थ्री वन के ये ट्रांजिस्टर है, ठीक है। ये दो ट्रांजिस्टर मैं भी चेंज करके देखा है, क्योंकि ये ट्रांजिस्टर जब शॉर्ट हो जाएगा, शॉर्ट होने का रीजन से ये वोल्टेज ड्रॉप हो सकता है, क्योंकि जब ये पिन से वोल्टेज इधर आएगा और ये जो आ, कलेक्टर पिन है ड्राइवर ट्रांजिस्टर का, अब ध्यान से देखिए, ये जो ड्राइवर ट्रांजिस्टर का कलेक्टर पिन है, ये पिन का साथ ये ट्रांजिस्टर शॉर्ट होगा और ये नीचे पिन ग्राउंड है, तो शॉर्ट होने के बाद भी ये वोल्टेज ड्रॉप हो सकता है। लेकिन दोस्तों अनलोड कंडीशन पर ये वोल्टेज मिलता है ये पिन पर, तो दोस्तों इसीलिए तो जब ये पिन पर वोल्टेज मिलेगा और ये पिन पर भी वोल्टेज है तो ये लाइन ज़रूर कुछ भी पार्ट शॉर्ट नहीं है, ये आपको आइडेंटिफाई करना होगा। सिर्फ स्टैंड बाई ऑन करने के बाद ये वोल्टेज ड्रॉप हो जाता है। तो दोस्तों इसका मेन रीज़न क्या है, जब आईसी से सिग्नल ये बेस पिन पर आता है, आने का बाद ही वो ड्रॉप हो जाता है, ठीक है। तो चलिए आपको थोड़ा सा experiment करके मैं देखूंगा और मैं भी देखूंगा, आपको भी दिखाऊंगा कि ये जो जो सप्लाई बेस पर जो सिग्नल सप्लाई आता है, जो हॉरिजॉन्टल आउटपुट पल्स, ठीक है, ये रेजिस्टेंस ओपन करके मैं एक बार देखूंगा कि ये पिन पर वोल्टेज आता है कि नहीं, ठीक है। और थोड़ा सा और एक्सपेन experiment करके देखूंगा। चलिए मैं रेजिस्टेंस को ओपन कर लेता हूँ। तो दोस्तों देखिए, ये बेस पर जो सिग्नल आईसी से आता है, ये पॉइंट को मैं ओपन कर दिया। ये जो रेजिस्टेंस है, ये रेजिस्टेंस का कनेक्शन इधर है, मैं सिर्फ ये पॉइंट को ओपन कर दिया, ठीक है। और ये बेस पिन ओपन हो गया। तो चलिए इसी टाइम सप्लाई देके और स्टैंड बाई ऑन करके एक बार देखूंगा कि क्या रिजल्ट आता है। चलिए मैं सप्लाई दे देता हूँ। मैं सप्लाई दे दिया और इसका पावर इंडिकेटर भी ऑन है। और चलिए मैं स्टैंड बाई से मैं ऑन करता हूँ। तो दोस्तों चलिए पहले एक बार वोल्टेज इस टाइम आपको दिखाता हूँ। देखिए इस टाइम ये ड्राइवर आउटपुट पॉइंट पर, ये ड्राइवर कॉयल, ये आउटपुट पॉइंट पर वोल्टेज अभी देखिए सिक्स वोल्ट के आसपास, ठीक है। अब ध्यान दीजिए, और ये जो रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस से जो सप्लाई जाता है, यहाँ पर वोल्टेज सिक्स पॉइंट फोर वोल्ट, ठीक है। और ये ट्रांजिस्टर का मिडिल पिन पर जाता है ये लाइन से, ठीक है। ये देखिए सिक्स पॉइंट सिक्स वोल्ट का आसपास, ठीक है। तो चलिए स्टैंड बाई से मैं ऑन कर देता हूँ। देखिए मैं स्टैंड बाई से ऑन किया और इसी टाइम देखिए ये जो रेजिस्टेंस, जिस रेजिस्टेंस ओवर हीट हो जाता है तो वो रेजिस्टेंस का इनपुट पिन पर देखिए 25 वोल्ट आ गया, ठीक है। और इसका आउटपुट पॉइंट ये ड्राइवर पर वोल्टेज देखिए 25 वोल्ट आ गया, ये अभी ड्रॉप नहीं हो रहा है। और इसका ये आउटपुट पॉइंट है, देखिए ये वोल्टेज ड्रॉप नहीं हो रहा है। और दोस्तों ये ट्रांजिस्टर पर चला जाता है। और ये जो बेस सिग्नल, ये रेजिस्टेंस पॉइंट मैं ओपन कर दिया, ये पिन पर कितना वोल्ट है देखिए। तो दोस्तों ये पिन पर जो वोल्टेज 4.6 वोल्ट, इतना वोल्ट क्यों, ये तो नहीं होना चाहिए। तो ये आईसी का फॉल्ट है क्या? तो चलिए, और यहाँ पर प्रॉपर सिग्नल आता है कि नहीं ये भी चेक करना पड़ेगा। तो इसीलिए थोड़ा सा experiment करके दिखाऊंगा आपको, ठीक है। क्या करूँगा मैं, मैं ये पॉइंट पर एक एलईडी कनेक्शन करूँगा। मेरा पास एक एलईडी है, आप देख सकते हो, ये जो एलईडी, एलईडी कनेक्शन करूँगा। तो चलिए मैं एलईडी कनेक्शन करके आपको दिखाता हूँ और इस टाइम मैं सप्लाई ऑफ कर देता हूँ। तो दोस्तों देखिए, मैं ये जो सिग्नल इन पिन पर मैं एलईडी लगाया, ये एलईडी का पॉजिटिव साइड है और एलईडी के ये जो पिन मैं नेगेटिव के साथ कनेक्शन किया, ये नेगेटिव है, ये चेसिस का जो पूरा नेगेटिव होता है ये नेगेटिव है, ठीक है। तो ये नेगेटिव के साथ कनेक्शन किया। तो चलिए इसी टाइम आपको सप्लाई देखिए एक बार दिखाऊंगा, ठीक है। तो देखिए मैं सप्लाई दे देता हूँ, अब देख सकते हो इसका इंडिकेटर अभी ऑन है और ये लाइट देखिए अभी ऑफ है, ठीक है। अब देखिए ध्यान से देखिए, ये थोड़ा सा experiment करना ही पड़ेगा, तो क्यों मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। तो इसी टाइम ये ड्राइवर पिन पर वोल्टेज आप देख सकते हो सिक्स वोल्ट, ठीक है, सिक्स पॉइंट थ्री वोल्ट के आसपास, ठीक है। और इसी टाइम ये डायोड का पिन पर वोल्टेज अभी देखिए कुछ भी वोल्टेज नहीं है, ठीक है। तो चलिए मैं स्टैंड बाई से ऑन कर देता हूँ और आपको पूरा ही दिखाता हूँ। देखिए पूरा पीसीबी और स्टैंड बाई, ठीक है। आप पीसीबी को भी फॉलो करें। मैं स्टैंड बाई से ऑन कर देता हूँ।
देखिए मैं जब मैं स्टैंड बाई से ऑन किया, आप देख सकते हो इसका इंडिकेटर ऑन हो गया। तो क्या लगता है, ये जो इंडिकेटर ऑन हो गया, इसी टाइम देखिए इसका चॉपर का आउटपुट वोल्टेज, सॉरी ये ड्राइवर ट्रांसफार्मर का आउटपुट वोल्टेज देखिए 25 वोल्ट ये ओके है, क्योंकि ये जो सिग्नल में ये ड्राइवर ट्रांजिस्टर का बेस का साथ में कनेक्शन नहीं किया है। तो लगता है कि ये आईसी प्रॉपर तरह से ये काम कर रहा है, क्योंकि सिग्नल आउटपुट सिग्नल ये ट्रांजिस्टर पर दे देता है, लेकिन ये ट्रांजिस्टर काम नहीं कर रहा है। तो इसका रीज़न क्या है, फॉल्ट क्या है? ट्रांजिस्टर तो 2-3 चेंज हो गया, ठीक है, तो और कौन सा पास प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है। तो चलिए आपको दोबारा स्टैंड बाई ऑफ करके दिखाता हूँ कि स्टैंड बाई ऑफ करने का साथ साथ वो लैम्प ऑफ हो जाता है कि नहीं। आप ध्यान से देखिए, मैं मेरा पास ये रिमोट है और मैं यहाँ पर ही देखिए स्टैंड बाई से ऑफ करूँगा। आप ध्यान से देखिए, देखिए जब मैं स्टैंड बाई से ऑफ किया वो एलईडी ऑफ हो गया। दोबारा मैं स्टैंड बाई से ऑन करके दिखाता हूँ। चलिए मैं घर का लाइट ऑफ करके आपको दिखाता हूँ। देखिए मैं स्टैंड बाई से ऑन करता हूँ। देखिए स्टैंड बाई से मैं जब ऑन किया एलईडी ऑन हो गया, ठीक है। और देखिए दोबारा मैं स्टैंड बाई से ऑफ कर देता हूँ। ये जो स्टैंड बाई इंडिकेटर देखिए, ये स्टैंड बाई ऑन है, ये इंडिकेटर है। और देखिए स्टैंड बाई से मैं ऑफ कर, कर देता हूँ। देखिए स्टैंड बाई से ऑफ कर दिया, यह पावर इंडिकेटर ऑन हो गया और वॉल्यूम देखिए ऑफ हो गया। दोबारा मैं आपको करके दिखाता हूँ। देखिए स्टैंड बाई से मैं ऑन करता हूँ। देखिए स्टैंड बाई से ऑफ ऑन कर दिया, ये इंडिकेटर ऑफ हो गया और देखिए इंडिकेटर ऑन हो गया। तो चलिए मैं सप्लाई ऑफ कर देता हूँ। तो दोस्तों तो ये तो कन्फर्म हो गया कि आईसी से जो पल्स एच आउट पल्स ये आता है, लेकिन यहाँ पर इतना वोल्ट क्यों कि लगता है कि ये अनलोड कंडीशन पर है, इसीलिए ये पिन पर वोल्टेज इतना है। लेकिन दोस्तों एक्चुअली 5 वोल्ट का आसपास एच आउट सिग्नल पिन से आईसी से आउटपुट होता है, ठीक है। और ये पीसीबी का अंदर जो रोज जो दो रेजिस्टेंस है, यहाँ पर एक रेजिस्टेंस है, ये भी लो ओम्स का रेजिस्टेंस है और यहाँ पर भी एक लो ओम्स का रेजिस्टेंस है। तो दोस्तों तो रेजिस्टेंस तो ओके है, मैं चेक करके देखा है। और कुछ कुछ पीसीबी का अंदर 15 के का आसपास रेजिस्टेंस देखा जाता है बीच में, ये जो सिग्नल लाइन इसका बीच में, तो ये बहुत ही लो वैल्यू का रेजिस्टेंस है। तो चलिए मैं एक हाई वैल्यू का 15 के का ऊपर एक रेजिस्टेंस यहाँ पर कनेक्शन करके देखूंगा कि ये जो वोल्टेज ड्रॉप हो जाता है ये ड्रॉप होगा कि नहीं। तो चलिए एक अलग रेजिस्टेंस में ढूंढ के यहाँ पर लगा के आपको दिखाता हूँ।
तो दोस्तों देखिए ये पॉइंट, ये जो लाइन का अंदर जो रेजिस्टेंस था ये पिन मैं ओपन करके रखा है और ये सिग्नल लाइन से एक रेजिस्टेंस में कनेक्शन किया ये ट्रांजिस्टर का बेस पिन पर, ठीक है। और ये रेजिस्टेंस का वैल्यू 15K, ठीक है, 15K का एक रेजिस्टेंस में कनेक्शन किया, ठीक है। तो चलिए इसी टाइम सप्लाई दे के आपको एक बार दिखाता हूँ। देखिए मैं सप्लाई तो दे दिया, तो चलिए इसी टाइम वोल्टेज देखिए ड्राइवर आउटपुट पॉइंट पर वोल्टेज देखिए 6.4 वोल्ट, ये स्टैंड बाई कंडीशन पर है। चलिए मैं स्टैंड बाई ऑन कर देता हूँ। देखिए मैं स्टैंड बाई ऑन कर दिया और दोस्तों देखिए ये ड्राइवर पर जो वोल्टेज जीरो हो जाता प्रॉब्लम था वो देखिए अभी 12 वोल्ट हो गया, ठीक है दोस्तों। और अब ध्यान से देखिए ये पॉइंट पर देखिए 12 वोल्ट आ गया और देखिए ये रेजिस्टेंस का पहले कितना वोल्ट है, 22 वोल्ट, ठीक है। और ये रेजिस्टेंस का बाद 12 वोल्ट हो गया, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों आपको ये जो पॉइंट आपको दिखाया कि ये सिग्नल यहाँ पर आ गया, ठीक है। और आने का बाद ये वोल्टेज, ये जो रेजिस्टेंस Driver supply resistance, ये जो ओवरहीट प्रॉब्लम था ये और ओवरहीट नहीं होगा, ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया क्योंकि आईसी से सिग्नल यहाँ पर आ गया, ठीक है। तो चलिए ये पिन पर वोल्टेज कितना होना चाहिए, पॉइंट फोर वोल्ट के आसपास। तो दोस्तों देखिए ये पॉइंट फोर वोल्ट फाइव वोल्ट के आसपास ये मिल गया। तो दोस्तों चलिए मैं सप्लाई अप करके दिखाऊंगा। उसका पहले एक बार देख लीजिए दोस्तों, इसका जो वन एट्टी वोल्ट लाइन पर, ये जो वन एट्टी वोल्ट लाइन, यहाँ पर वोल्टेज देखिए एस टी सप्लाई जैसा सेम वोल्ट, अभी एस टी ऑन नहीं है, तो इसका रीजन और क्या है, ठीक है, ये इस, इसका रीजन और क्या है। तो दोस्तों चलिए मैं आपको और एक थोड़ा experiment करके दिखाऊंगा, ठीक है। ये रेजिस्टेंस को मैं ओपन कर दूंगा क्योंकि चलिए मैं सप्लाई अप कर देता हूँ, क्योंकि इसका अंदर जो रेजिस्टेंस मिला है ये कंपनी से ये दोनों रेजिस्टेंस है और ये रेजिस्टेंस का कलर कोड मैं जो देखा ये सेमी कलर कोड है, तो मैं क्यों इतना ओम्स रेजिस्टेंस लगाऊंगा, ये भी एक बात है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये जो प्रॉब्लम, ये आईसी शॉर्ट होने के बाद भी इस तरह प्रॉब्लम हो सकता है, जो ये ड्रॉप होने का जो प्रॉब्लम, और ये ट्रांजिस्टर शॉर्ट होने के बाद भी हो सकता है। और क्या रीजन है, तो मैं थोड़ा सा और चेक करके आपको और क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। और ये रेजिस्टेंस मैं यहाँ पर लगा, नहीं लगाऊंगा, ठीक है। तो चलिए मैं थोड़ा सा चेक करके आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों ये पीसीबी को मैं अच्छा करके देखने के बाद जो पता चला कि देखिए ये जो ड्राइवर ट्रांजिस्टर, ये जो resistance driver base signal line का, आ, मैं ये आपको अच्छा करके समझने के लिए मैं एक छोटा सा ड्राइंग इस टाइम में किया, ठीक है। तो चलिए ड्राइंग से आपको थोड़ा सा समझने के लिए मैं कोशिश करूँगा, ठीक है। तो दोस्तों देखिए ये ड्राइवर ट्रांजिस्टर ये है, ठीक है, ये जो ड्राइवर ट्रांजिस्टर और ये ड्राइवर जो ट्रांसफार्मर, अब देखिए ये जो चारों टांग वाला, चारों पिन वाला ये ड्राइवर ट्रांसफार्मर, ये मैं ड्राइवर ट्रांसफार्मर का एक छोटा सा ड्राइंग किया और टोटल ये सर्किट का पूरा ड्राइंग मैं किया, ठीक है। आपको अच्छे तरह से क्लियर कर देता हूँ। देखिए ये जो चॉपर से जो अलग अलग डायोड से सप्लाई आउटपुट होता है, एक डायोड से जो मेन सप्लाई ड्राइवर सप्लाई के लिए जाता है ये ड्राइवर पिन पर। तो देखिए ये लाइन है, ये लाइन, ये जो लाइन है आप देखिए ये लाइन से ड्राइवर सप्लाई पर ये सप्लाई जाता है, ठीक है। और बीच में सभी सप्लाई लाइन के अंदर एक कैपेसिटर देखा जाता है, ये 47 माइक्रोफैराड 35 वोल्ट का कैपेसिटर है, ठीक है। और ये लाइन का ये जो रेजिस्टेंस है, ड्राइवर सप्लाई की जो रेजिस्टेंस मैं जो ड्राइंग किया आप देख सकते हैं वन एट्टी ओम्स का, वन हंड्रेड एट्टी ओम्स का ये हाफ वाट का एक रेजिस्टेंस है। और ये कैपेसिटर, ये रेजिस्टेंस का बाद और एक भी छोटा सा कैपेसिटर है forty seven microfarad thirty four five volt का कैपेसिटर, ठीक है। और ये ड्राइवर पर कनेक्शन है सप्लाई। तो ये लाइन पर भी एक कैपेसिटर है, देखिए ये रेजिस्टेंस का बाद ये जो कैपेसिटर, ठीक है। तो चलिए, और ये सप्लाई जो आउटपुट होने के बाद भी और एक फिल्टर कैपेसिटर है, ठीक है। देखिए ये सप्लाई आउटपुट होने के बाद और एक कैपेसिटर है forty seven microfarad thirty four volt का, ठीक है। और ये जो सप्लाई जाता है ड्राइवर ट्रांजिस्टर का कलेक्टर पिन पर, ठीक है। तो देखिए ये ड्राइवर ट्रांजिस्टर का मिडिल पिन जो कलेक्टर पिन पर ये सप्लाई आता है, ठीक है। और इसका नीचे पिन ये नेगेटिव है और इसका बेस पिन ये है। तो दोस्तों देखिए ये, ये नीचे, नीचे वाला ये मीटर पिन है, ठीक है। ये ग्राउंड का साथ कनेक्शन है, मैं ये ग्राउंड का निशान करके रखा है, ठीक है। और ये जो बेस पिन है, तो चलिए ये जो बेस पिन, ये बेस पिन का अंदर जो रेजिस्टेंस मिला आ, आ, वन सॉरी ये one eighty one hundred eighty eighty ohms का, ठीक है। मैं सिर्फ एट्टी लिख के रखा है, वन हंड्रेड एट्टी ओम्स का ये रेजिस्टेंस है, ये जो रेजिस्टेंस, ठीक है। इसका कलर कोड देख के मैं देखा है कि ये सेम वैल्यू दे रहा है। और इसका बीच में ये जो रेजिस्टेंस है, जो सीरीज रेजिस्टेंस, यहाँ पर एक रेजिस्टेंस है, ठीक है, यहाँ पर एक रेजिस्टेंस है। ये रेजिस्टेंस कम वन हंड्रेड फिफ्टी ओम्स का ये रेजिस्टेंस है। और ये रेजिस्टेंस का बाद एक जंपर बीच में है और जंपर का बाद ये आईसी का एक नंबर पिन है, ठीक है। और ये ऐसे काउंट करेगा तो आप देख सकते हो आईसी का 22 नंबर पिन, ठीक है। ये 22 नंबर पिन का साथ ये एच आउट पिन इसका कनेक्शन है। तो दोस्तों ये रेजिस्टेंस ओके है, ये रेजिस्टेंस ओके है और ये ट्रांजिस्टर तीन बार चेंज हो गया। और क्या फॉल्ट है, मैं ये रेजिस्टेंस दोबारा कनेक्शन कर दिया, ठीक है। तो आपको प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा वोल्टेज चेक करके।
जब मैं अच्छा करके चेक किया, ये एक एक सभी रेजिस्टेंस को मैं चेक किया, ठीक है। बीच में ये जो रेजिस्टेंस है देखिए, ये ड्राइवर सप्लाई लाइन का एक पीएफ है और पीएफ का बाद एक रेजिस्टेंस ग्राउंड का साथ कनेक्शन है। अब देखिए ये जो ड्राइवर सप्लाई लाइन, ये लाइन का साथ एक पीएफ है और पीएफ का बाद ये एक रेजिस्टेंस ग्राउंड का साथ कनेक्शन है। तो दोस्तों देखिए ये जो पीएफ वैल्यू, ये टू ए वन हंड्रेड थ्री का ये पीएफ है, ठीक है, ये पीएफ। और ये जो रेजिस्टेंस है twenty two hundred seventy ohms का ये रेजिस्टेंस है, ये रेजिस्टेंस भी ओके है, ठीक है। तो सब कुछ आपको वैल्यू भी बता दिया ये पोजीशन पर जितना पार्ट्स है, लेकिन ये जो बेस सिग्नल, ये बेस सिग्नल का अंदर छोटा सा और एक रेजिस्टेंस है, ठीक है, ये एक रेजिस्टेंस जो नेगेटिव के साथ कनेक्शन है। तो दोस्तों ये पोजीशन का वैल्यू मैं चेक करने के बाद देखा है कि कुछ भी कंटिन्यूटी नहीं मिला। ये जो बेस पिन, ये बेस पिन का साथ एक रेजिस्टेंस है, ठीक है। तो चलिए ओपन करके आपको दिखाता हूँ कि मैं अच्छा करके देखा है पीसीबी को पलट करके कि यहाँ पर रेजिस्टेंस भी नहीं है, आप देख सकते हो। तो अब देखिए मैं ये ओपन करके दिखाता हूँ कि ओपन पिन है, तो यू ये क्यू ये तो ओपन नहीं होना चाहिए, तो यहाँ पर तो ज़रूर एक रेजिस्टेंस होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर कुछ भी रेजिस्टेंस नहीं है। तो दोस्तों इसीलिए कंपनी जो इसी तरह ड्राइंग किया कि ये जो लो वैल्यू का रेजिस्टेंस कंपनी दोनों लगाया है, ये लो वैल्यू का रेजिस्टेंस, तो हाई सिग्नल आएगा तो वो एक रेजिस्टेंस ज़रूर वो सिग्नल को ग्राउंड कर देगा, ठीक है। और यहाँ पर ये रेजिस्टेंस नहीं होगा तो मैं जिस तरह आपको दिखाया, यहाँ पर फिफ्टीन के ओम फिफ्टीन के रेजिस्टेंस लगा के इस तरह आप एडजस्ट कर सकते हो। तो इसीलिए मैं ये कुछ भी नहीं किया, सेव मैं जिस तरह कनेक्शन ये करके ही रखा है। तो ये रेजिस्टेंस कितना वैल्यू होना चाहिए ये भी लगा के एक बार देखना पड़ेगा। तो दोस्तों ये ओपन है, लगता है कि कुछ भी टेक्नीशियन ने ओपन कर दिया। तो चलिए आपको प्रैक्टिकली ये पोजीशन पर एक रेजिस्टेंस कनेक्शन करके दिखाऊंगा क्या रिजल्ट आता है, ठीक है। तब थोड़ा सा रुकिए। तो मैं दो रेजिस्टेंस मौजूद करके रखा है, ठीक है। तो चलिए आपको प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा कि ये जो रेजिस्टेंस है ये forty seven ohms, sorry four hundred seventy ohms, four hundred seventy ohms और ये टू हंड्रेड ट्वेंटी ओम्स का ये रेजिस्टेंस है, ठीक है। तो चलिए ये टू हंड्रेड ट्वेंटी ओम्स रेजिस्टेंस ये सिग्नल बेस पिन का साथ मैं नेगेटिव का नेगेटिव पिन का साथ कनेक्शन कर देता हूँ। तो दोस्तों देखिए मैं नेगेटिव का साथ कनेक्शन किया। तो चलिए इसी टाइम आपको वोल्टेज चेक करके एक बार दिखाऊंगा, ठीक है।
मीटर को मैं 200 डीसी रेंज पर सिलेक्ट करके रखा है और मीटर का नेगेटिव कॉर्ड में ये वायर का साथ कनेक्शन कर देता हूँ कि ये नेगेटिव का साथ मैं कनेक्शन करके रखा है। और मीटर को वोल्टेज का साथ आपको चेक करके देखूंगा कि कितना वोल्ट आता है। तो चलिए मैं सप्लाई दे देता हूँ। सप्लाई दे दिया, इसका इंडिकेटर ऑन हो गया। इसी टाइम आपको दिखाऊंगा कि ड्राइवर वोल्ट कितना है। देखिए 6.8 वोल्ट है, ठीक है, 6.8 वोल्ट है। तो देखिए और इनपुट वोल्ट कितना है, 6.8 वोल्ट है। तो चलिए मैं स्टैंड बाई से ऑन कर देता हूँ। देखिए स्टैंड बाई से ऑन कर दिया, देखिए 27 वोल्ट आ गया। और ड्राइवर पर कितना वोल्ट, ये देखिए 27 वोल्ट यहाँ पर आ गया, बहुत ही हाई वोल्टेज हो गया, ठीक है। तो तब भी एस टी ऑन नहीं है। और ये बेस पिन पर कितना वोल्ट होना चाहिए, देखिए बेस पिन पर देखिए point five, point five volt, zero point five volt, ये सब कुछ ओके लग रहा है। और ये सप्लाई रेजिस्टेंस का पिन पर देखिए 26 और ये 26, तो आउट वोल्टेज लो होना चाहिए। तो दोस्तों चलिए मैं सप्लाई को ऑफ कर देता हूँ। सप्लाई को ऑफ कर दिया। और ये जो रेजिस्टेंस लगाया आपको क्या बताया, twenty, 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 two hundred twenty ohms, ठीक है। और मेरा पास आर एक रेजिस्टेंस है, ये 470 ओम्स का, ठीक है। तो ये रेजिस्टेंस एक बार कनेक्शन कर देता हूँ, ये बेस पिन का साथ और ये नेगेटिव पिन का, ठीक है। ये रेजिस्टेंस कनेक्शन किया। तो चलिए एक बार सप्लाई देके दिखाता हूँ कि कितना रिजल्ट, क्या रिजल्ट आता है। मैं सप्लाई दे दिया और ड्राइवर पर वोल्टेज अभी कितना है, 6 वोल्ट। चलिए मैं स्टैंड बाई से ऑन कर देता हूँ। स्टैंड बाई से ऑन हो गया। देखिए यहाँ पर वोल्टेज फिर भी डाउन हो गया, 1.5 वोल्ट, ठीक है, 1.5 वोल्ट, ये देखिए 1.5 वोल्ट हो गया। और देखिए रेजिस्टेंस पर सप्लाई कितना है, 22 वोल्ट, ये भी थोड़ा डाउन हो गया, ठीक है, जो पहले 27 वोल्ट था। तो दोस्तों देखिए, तो इसी जो रेजि ये जो रेजिस्टेंस है, ये रेजिस्टेंस का वैल्यू आपको मेजर करके लगाना पड़ेगा। तो, तो दोस्तों चलिए फाइनली ये रेजिस्टेंस को आपको मेजर करके एक बार दिखाता हूँ। देखिए ये रेजिस्टेंस का जो वैल्यू देखिए 220 ओम्स का, ठीक है, 220 ओम्स का ये रेजिस्टेंस। मैं मीटर को बारजार रेंज पर रख के टेस्ट किया। तो चलिए ये रेजिस्टेंस को आपको कनेक्शन करके दिखाता हूँ। देखिए ये रेजिस्टेंस मैं ये ट्रांजिस्टर का सिग्नल पिन का साथ और ये नेगेटिव पिन के साथ मैं कनेक्शन करके आपको एक बार दिखाता हूँ। और मीटर को मैं 200 डीसी वोल्ट रेंज पर रखता हूँ। रखने के बाद चलिए मैं सप्लाई दे देता हूँ, ठीक है। आपको देखिए मैं सप्लाई दे दिया और इसी टाइम देखिए इसके I S T supply forty volt ये स्टैंड बाई मोड पर है और ड्राइवर पिन पर सप्लाई सिक्स पॉइंट सेवन वोल्ट। चलिए मैं स्टैंड बाई से ऑन कर देता हूँ। देखिए स्टैंड बाई से ऑन कर दिया, ट्वेंटी सिक्स वोल्ट आ गया। तो लगता है कि ये जो Driver supply resistance और कभी हीट नहीं होगा, ठीक है। और चलिए इसका बेस सिग्नल भी आप देख सकते हो, पॉइंट फोर वोल्ट, देखिए फोर फाइव वोल्ट का आसपास। तो दोस्तों ये रेजिस्टेंस थर्टी थ्री ओम्स लगाएगा तो थोड़ा वोल्टेज और थोड़ा डाउन हो जाएगा, ठीक है। तो लगता है कि ये तो सिस्टम रेडी हो गया, तो तब भी ये पीसीबी का और एक बड़ा फॉल्ट है, इसका ई एस टी ऑन नहीं है, इसका वन एट्टी फोर लाइन पर वोल्टेज आप देख सकते हो, ठीक है, ई एस टी ऑन नहीं है। तो दोस्तों और क्या चेक करना पड़ेगा, तो दोस्तों नेक्स्ट एक वीडियो में आपको ऑल वोल्टेज ये जो ओके लगता है, ऑल वोल्टेज ओके, आप आउटपुट ट्रांजिस्टर पर वोल्टेज देख सकते हो। देखिए आउटपुट ट्रांजिस्टर पर या आउटपुट ट्रांजिस्टर यहाँ पर भी वोल्टेज देखिए सेम वोल्ट ही है, ये स्टेप अभी ऑन नहीं है, लेकिन ये स्टैंड बाई से रिलीज हो गया, यहाँ पर भी सिग्नल आ गया, आपको फास्ट चेक करके देखा है लैम्प लगा के, ठीक है। और ये जब सब कुछ वोल्टेज ओके होगा तब ये एस टी ऑन नहीं होगा, तो क्या करना पड़ेगा। तो दोस्तों आप कमेंट करते रहिए कि ये फॉल्ट कौन पार्ट से हो सकता है, ठीक है। तो तब भी आपको थोड़ा सा चेक करके दिखाता हूँ कि ये आउटपुट ट्रांजिस्टर ये ओके है और ये ट्रांजिस्टर ड्राइवर ट्रांजिस्टर तीनों न्यू लगा के देखा है, ठीक है, ये चेंज किया और ये जो वोल्टेज डाउन प्रॉब्लम था ये सॉल्व हो गया और इसका सिग्नल भी यहाँ पर मौजूद है। और आ, क्या आपको बताऊंगा, ये ड्राइवर जो ट्रांसफार्मर ये भी मेरा दोस्त चेंज चेंज करके देखा है फर्स्ट टाइम, और ये वही पीसीबी का ओरिजिनल ट्रांसफार्मर है, ठीक है। तब तब तक कमेंट करते रहिए और नेक्स्ट वीडियो में आपको ये क्लियर कर देगा। तो दोस्तों ये वीडियो पूरा देखने के लिए आपको थैंक यू देता हूँ।